आज की शुरूम मैं तो कुछ important question बताऊंगा और इन question को solve करने के लिए मैं आपको सबसे आसान तरीका बताऊंगा तो मैं आपको यह बता दना चाहता हूं कि इसमें मैंने जितने भी question include के हैं सभी simple interest मैं साधार ब्याज से लिया है तो चलिए अब शुरू करते हैं चलिए को समय पहला देखा जाए इसमें क्या दिया गया चार हजार रुपए का दस प्रतिसत वार्सिक दर से दो वर्स का साधार ब्याज ग्याद दीजिए ठीक है इसमें क्या दिया आपको मूलधन दिया है और दर दिया है समय दिया है तो पूछे कि आपसे साधार ब्याज साधार ब्याइबर क्या होता है? मूलधन, गुड़े दर, गुड़े समय, और पूरे कबड़ा कितना होता है? 100 होता है करने के इस फारूम में पर आपके solve को लिए आपको क्या जाएगा? आंसर रहे है, ठीक है यह आफसर लोग लिखे लिए अब कि कितनी जीरो बच गिए? एक दो जीरो बच गिए, आप यहां से दो जीरो इसके आगे लगा देज़े अर्था अता बता सकते कि 4000 रुपे पर 10% वार्षिक दर्ष से दो वर्स का साधार ब्याज कितना होगा? 800 रुपे ब्याज बढ़ेगा तो देखिए इसका कौन से मैच कर रहा है तो C option इसका मैच कर रहा है next question दखा जाए question second दखा जाए इसमें क्या दियागे? 500 रुपे पर एक वर्स का सारल ब्याज एक प्रतिस्त वार्षिक दर्ष से क्या होगा? इसमें दिया कि आपको मूलधन दिया है समय दिया है और दर दिया है तो पूछा है कि आपसे सरल ब्याज मैं साधार ब्याज आपसे पूछा है ठीक है तो साधारा ब्यावर क्या होता है, SI बरावर क्या होता है, मूलधन हो जाएगा, मूलधन कितना पर यहां से 500 है, और दर कितनी 1%, समय भी एक है, और पूरे का बड़ा कितना होता है, 100 होता है, यह 0000 से इसका यह 0000 कट किया है, अगर आप इन सभी का गुड़ा कर लेंगे, तो पांच रुपे आपको मिल जाएगा, अर्था दब बता सकते हैं कि 500 रुपे पर एक वर्स का सरल ब्याज कितना बनेगा, एक परसन के साब से 5 रुपे ब्याज बनेगा, तो C option इसका मैच कर दाएगा, नेश को से नखा जाए, खोसमा थिरी देखा जाए, इसमें क्या दिया है, दर दिया है, तो पूछा कि आपसे साधार भी आज पूछा है, ठीक है, लेकिन यहां पर समय किसमें दिया है, आपको माह में दिया है, समय किसमें दिया है, माह में दिया है, तो जो भी समय दिया है, आपको क्या करना को वर्स में करना हो, ठीक है, तो समय किसमें माह में ह लिए क्या करया आब 12 से भाग जो एक आप 12 से भाग login आप 27 करण श्मीं轉 मेरние ही थीकिए अप रिया से लिख लिए S I B autor कितना पांसो रुपे हैं और आप क्या देम को ilुखी दर कितनी आट परसंट और समय कितना आपका, इतना 6 वटे 12, यह कह सकते, एक वटे 2 भी तो कर सकते हैं, एक वटे 2, और पूरी कवटए कितना जाएगा, 100 हो जाएगा, यह double 0, इसका, यह double 0 कड़ गया है, अगर मैं इसको यहाँ से काड़ दू, तो 2, 4, 8, अगर इसका यहाँ से गुडा कालित कितना जा सच वरसिक दश से 3,000 रुपे का साध हारा क्या चार, 180 roughly हो जाएगा, आप से यह पूचा, किस में आप पूचा है क्या पता है just इसमें रखके solve फ़ले आपको कहा जाएगा answer है हम यह आपके solve करते है एक हजार यह 80 हो गया बरावर मोल दर कितना यहां से तीन हजार हो गया तो तीन हजार हो गया और दर कितनी दे गई है बारे परसंट दे गई है और समय आपसे पूछा गया तो आप इसको इसी तरह से छोड़ भी और पूरी का बटा 100 यह यहां से double zero से इसका यह double zero कट गया है अगर मैं इसको यहां से काट गट गया है यहां से 12 नमा 100 आज अगर इसको यहां से काट गट कितनी तीन तरीका 9 अर्थाता बता सकते है किस समय बराबर कितना पता चल गया तीन वर्स ठीक है यह आपके आगया अंसर है तो देखे कौन से मैच कर रहा है तो पहला आप से किसका मैच कर रहा है नेश कोसम देखा जाए कोसम फाइब देखा जाए इसमें क्या दिया गया यदि कोई रासी 5% वर्सिक 7 ब्याज की दर्स से 6 वर्सों में 26 हो जाती है तो रासी है आप से यह पूचा गया ठीक है अगर यह 5% की हिसाब से 6 वर्सों में इतना हो जाती है तो यह क्या है मिश्रदन आप बता सकते हैं यह क्या है मिश्रदन अगर यह मिश्यदन तो इसमें क्या सामिल होता है? मूलधन सामिल होता है और इसमें क्या सामिल होता है? ब्याज सामिल होता है तो जो भी मूलधन हो अपने आप पे 100% होगा और ब्याज कितना मन रहा है, तो यहां से गुडा के लिए यहां से कितना ब्याज बन गया है, 5 शकर 30%, पुल ब्याज कितना मन गया, 30% ब्याज बन गया, अर्थात आपको यह पता हुआ है, कि साधहार ब्याज में का तो प्रतीक वरस का ब्याज constant होता है, अगर एक वरस में 5% ब्याज मर रहा है, तो अगले वरस में भी 5% बनेगा, अगले वरस में भी 5% बनेगा, तो इस तरह से 6 वरस में व्कुल कितना हो जाए, 5 शकर 30, आपको पता चलिए ब्याज कितना बन गया, 30% ब्याज बन गया, अगर परसंटेज की बात के लिए यकुल कितना है, 130% है कि नहीं, क्योंकि मुल्धन सामिले और ब्याज सामिले, अगर परसंटेज में दिखा दिए कितना है, क्या सकती 130% है, इसमें करना की 130 से भाग दे दिजे, 100 से गुड़ा के लिए आपको कह जाएगा, आंसर हो जाए, अर्था अर्था बता सकते कि मौल्धन कितना है, 2000 रुपे था, तो दिखे कौन से इसका मैच करा है, तो भी आपसन किसका मैच करा है, नेश कोसन दिखा जाए, कोसन दिखा जाए, इसमें क्या दिया गया है, एक बेक्ती बैंक में से कुछ रुपे 15% वार्षिक प्याज की से उधार लिया है, अगर तीन साल बाद वह इतने रुपे वापस करता है, विस बैंक को क्या करता है, इतने रुपे वापस करता है, तो उसने कितना रुपे उधार लिया है, आप से ये पूछा गया है, अगर ये वापस करा था, इसमें क्या सामिल है, जो रुपे उधार इतनी आता वह सामिल है और इसमें ब्याज भी सामिल है। क्या सविकμεंड़ते हैं? आप कहा सकते ही that total कितना 145 पिसंट है क्या इसमें कारना है कि 145 और भाग दे दिज़े 100 से गुड़ा के लिए आपको किया जाएगा आइस्टे डिए मैंने अब कहा है क्या हुआ इसका इसमें गुड़ा के लिए 45 पिसंट मिल गया इसमें क्या मिश्यदन है तो मूल धर्वी सामिल और ब्याद सामिल तो कह सकते हैं 145 परसंट है इसमें 145 से भाग देजिए 100 से गुड़ा के लिए आपको क्या जाएगा आंसर आ जाएगा 25 25 25 अब किसमें कारों किती मिश्यदन है तो 5,95 परसंट हो गड़िये 5 बार में 5 बार में यह क्या हो यह पूरा पूरा कड़ियाएगा अब करने हैं इसको यहां से गुड़ाओ कर लिए अगर आप इन सभी का गुड़ाओ कर लें ये जीवूराओओं का बचा की है , नहरु क्या है बचा हुआ थिक सभी का आपत यी प्रतिसत का लाव होगा तो जो भी मुलधार अपने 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 परसन उन दोनों को जोड़ के इसमें क्या करें इसमें प्रतिसत की दर्श से पंदरा सव रुपे चार वर्स के लिए ब्याज पर देता है तो चार वर्स के प्रतिसत का लाव होगा आपसे पूचाएगा तो सबसे पहले हम यह पता करें कि ब्याज कितना पर रहा है इसमें क्या पता आपको दर पता है मुलधार पता है समय पता है तो हम क्या कर सकते हैं यहां से क्या कर सकते हैं तो यहां से कितना है तो मुलधार कितन प्रतिसत का लाब हो आप से यह पूछा गया है तो प्रतिसत लाब बराबर होता है प्रतिसत लाब बराबर क्या होता है लाब बटे क्रेमुले क्रेमुले और इंटू क्या होता है प्रतिसत लाब निकालने का यह फार्वूला होता है इसमें आपको लाब पता है इसी लाब को क्या बताना है आपको रुपे में प्रतिसत में बताना है तो आपको करना है किस पर रख सौल भी लाब कितने को रातीन सौ और जो क्रेम उन इसका क्या करेगा यही जो इसका क्रेम उन लेका काम करेगा तो बटा कितना है यहां से थारी 3% का éчи, बिस परसान का लाव हो गया है, इसमें करना है कि आपको सबसे पहला आप क्या निकलेंगे, बियाज निकाल लेंगे, अगर आपको बियाज पता चल गिया है प्रतिस्त लाव बराबर आपका यह फार्मॉला होता है तो लाव हो गया बटे क्रेम उले का काम आपका यह करेंग तो क्रेम उले और इंटु सो इसको सोल को लेवर कर जाएगा आंसर जाएगा तो ब्यो आफ़सन कीस का मैच कर रहा है कोई धन साधार भी आज की दर से दो वर्स में पांसो रुपे तथा चार वर्स में नौसो रुपे हो जाता है तो वह धन होगा आप से पूछाएगे इसमें दिया कि अगर कोई धन है साधार भी आज की दो वर्स में इतना हो जा रहा है अगर यह इतना हो जा रहा है तो यह क् कह सकते हैं आप मिश्धन दिया है दो वर्स का मिश्धन इतना है और चार वर्स का मिश्धन इतना है तो जो दिया आप यहां पर लेख लेजिए दो वर्स का मिश्धन बरावर कितना दिया से 500 रुपे दिया है फिर नीचे से क्या दिया है चार वर्स का मिश्धन कितना दिया स से 900 रुपे यह है ना अगर मैं इसको यहां से घटा दे तो मुझे क्या मिल जाएगा दो वर्स मिल जाएगा दो वर्स मिल जाएगा अगर मैं इसको यहां से घटा दे कि तवली मुझे 400 रुपे मिल जाएगा अर्थाता बता सकते हैं कि दो वर्स का ब्याज कितना पता चलिए आपको दो वर्स का ब्याज 400 रुपे है तो इसमें सामिल किया है जो 500 रुपे इसमें क्या सामिल है अगर ये दो वर्स का मिश्दन है तो इसमें क्या सामिल है ब्याज सामिल है और मोल्दन सामिल है दो वर्स का ब्याज सामिल है और मोल्दन सामिल है लेकिन आपको पता चलिए के दो वरस का ब्याच कितना हो रहा एक एतना होगा किवह एगर इससे घाटा दू तो मुझे क्या पता पता चेलिया मोल्दन पता चेली कि नहीं पता तो क्यूं से में म०्वाइश को तो इसमें मौल्दन सामि chat तो और ब्याश सामिल भ्याश twoर्प आपको पता चलिया तो यहां से घटा लेजिए कितना यहां से 100 रुपे अर्थाता बता सकते हैं कि मोल्धन कितना पता चलिया को 100 रुपे तो पहला आपसे किसका मैच करा है नेस्ट कोसन देखा जाए इसमें क्या दिया गए है साधारा ब्याज कि किस दर्श से कोई धन आठ वर्स में दोगुना हो जाएगा आपसे यह पूच आगए इस कोसन का मतलब क्या मैं आपको समझा रहा हूं जैसे मेरे पास 100 रुपे है मेरे पास कितना 100 रुपे है और इसको बेंक में जमा कर दिये आठ वर्स में कितना हो जाए दोगना हो जाए यहाट वर्स में कितना हो गया यह important यह दोगणा हो जाए थी अगर यह दोगणा हो गया तो इसमें क्या सामेल है क्या सक दिसमें 01 term UMे दले सो रुपे मूंदेन है और 01 term ifura ingran is लागने तो आपको पता है तो साथ ब्रप मूं दहान को बटता है करने के आपको अपका पैसी अपता है, ब्याजस भी पता है, समें भी पता है क्या करहसे आप यहां से रख Also. ऐसा इब भराव होता की नहीं? यह स मूलदच को पता है, 100 रुपे हैं ब्याज बराव किया तो मोलधन, मोलधन कितना आपका? 100 रुपे हो गया और क्या दियाव से दर पूछा गया, दर को इसी तरह से छोड़ दिजिए, समय कितना दिए? 8 रुष दिए और पूरी कपटे कितना दिए? 100 यह 100 सा 100 कड़ गया है अगर मैं इसको यहां से काड़ दिए, कितना दिए? 12.5 बार में कर लियाएगा तो दर आपको पता चली कितनी यह, 12.5 परसट वार्ष दिए दर कितनी पता चली यह, 12.5 परसट वार्ष दिए तो दिए कौंसे से मैच करा है, तो C आप्सन इसका मैच करा है साधार ब्याज की किस दर से किसी धन का 10 वर्ष का ब्याज उस धन का 2 बटे 5 होगा आपसे यह पूचा गया क्या कहा गया? साधार ब्याज की किस दर से किसी धन का 10 वर्ष का ब्याज उस धन का मिस मोल धन का 2 बटे 5 होगा आपसे यह पूचा गया औरले माना मोल धन हमको पता नहीं माना मोलधन कितना है माना मोल धन कितना है 60 रपी जो भ्याज हो रहा है उस दन का कितना है Harel, जो मुल धन का जाओर है दो बटे पांच हो जाय जारीए आप यहां से निकाल सकते भ्याज ना कितना बढ़ाँ है यहां से ब्याज बरावर कितना हो रहा है? सो का करने के दो बटे 5 करना है अगर भी इसको यहां से काट दो 5 दो ना? 10 इसका यहां से गुड़ा का लिए तो कितना में लिए? 40 रुपे ब्याज बन गी है, ठीके? अब देखे पूचया कि आपसे दर पूचया है, तो क्या आपको पता चलिए? मूल दर पता है, और क्या पता आपको ब्याज पता है? समय पता है, क्या कर सकते हैं? आप दर निकाल सकते हैं यहां से इस फार्म में बरके सॉल्व करते हैं तो ब्याज बारावर कितना अगे यहां से, मोल निल कितना यहां से, 100 रुपी है, और यहां से दर आप से पूछा गया है, समय कितना दिये गए, 10 वर्स और पूरी का बटा, 100, यह 100-100 कट गया है, अगर मैं इसको यहां से 0-0 काट दो, तो दर बारावर कितना पता चलिए को? दर कितना पता चलिए चार प्रतिस्ट वार्ट सिक है। ठीक है। आपका यह क्या आगया। आंसर आगया। तो दिखें कॉन से इसका मैच करा है। तो पहला आपसलिकिस का मैच करा है।